Hey! Welcome to sports security आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं तो 5 badminton रैकेट जिनको आप पर्चेस कर सकते हैं 3000 रुपीज के अंदर जी हाँ दोस्तो अंडर 3000 रुपीज कौन से हम badminton रैकेट पर्चेस कर सकते हैं काफी सारे लोग ये सवाल पूछते हैं आज इस वीडियो में ऐसे ही 5 रैकेट देखने वाले हैं जिनकों कि आप 3000 रुपीज से भी कम पर्चेस कर सकते हैं और ये काफी कमाल के रैकेट से हैं तो अगर आप कोई रैकेट पर्चेस करना चाहते हूं तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखना और आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंट्स तक शेयर करना विदावट वेस्टिंग अने मोर टाइम लेट्स केट स्टार्टेट तो गाइस नमवारा नमबर 5 बैटमिंटर रैकेट है लुक की बाद करें तो यहाँ पर ब्लू वाइट कलर में यहाँ पर यह बेसिकली आपको देखने के लिए मिल जाता है शेप की बाद करें गाइस तो आईसोमेटिक शेप इस रैकेट के अंदर आपको मिल जाती है और गाइस इंटरमिडियेट लेवल का यह बैटमिंटर रैकेट है मैटिकल की बाद करें तो ग्रैफाइट मैटिकल से बना हुआ है यह बैटमिंटर रैकेट है प्राइस की बात करें गाइस, तो बैटमिंटन रेकेट अग्तकरीवन आपको 23 रुपे के आसपास का मिल जाते हैं, यहाँ पर फिलार इसके प्राइस जो है, वो 23 रुपे के आसपास चल रही है, लेकिन प्राइस प्राइस जो है फ्लक्ट्वेट होती रहती है, तो अगर बात करूं, तो यहाँ पर basically blue, white, black और थोड़ा mixture type में इन्होंने look यहाँ पर दिया हुआ है, आपको यह कैसा लगा by the way comment करके जरूर बताइएगा, तो again isometric shape आपको इसमें मिल जाती है, यह भी graphite material से बना हुआ ही बैटमिंटन रेकेट है, और इसके साथ आपको काफी अच् Valtric 0.7DG badminton racket, look wise guys यह थोड़ा blackish blue अजीब सा यहाँ पर color दिया हुआ है, लेकिन फिर भी यहाँ ठीक ठाक look में यह बैटमिंटन रेकेट आपको मिल जाती है, again यह भी बैटमिंटन रेकेट आपको one piece में मिल जाता है, और again यह भी graphite material से बना हुआ बैटमिंटन रेकेट ह के साथ में, यहाँ पर 35 LBS के टेंशन के साथ में यह बैटमिंटन रेकेट आपको मिल जाता, यह भी काफी सही बैटमिंटन रेकेट है, आप इसको consider करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन look wise इतना कुछ खास नहीं है, गर मैं बात करूँ price की तो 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 ग्रिवन 3000 रुपीस के असपास का price फिलाल इसका चल रहा है, जो की fluctuate होती है, तो यहाँ पर link नीचे description में है, Amazon से आप इसको purchase करना चाहें, तो purchase जरूर से कर सकते हैं, इसके बाद guys जो है number 2 badminton racket है, वो है UNEX XTROX 39 badminton racket, guys यह भी काफी पढ़िया badminton racket है UNEX का, जिसके अंदर rotational generator system का भी use किया हुआ G4 grip size के साथ में 82-95 gram के weight के असपास का यहाँ पर इसका weight है badminton racket का, और guys यहाँ पर graphite और carbon graphite material से मिलके यहाँ पर बनाया गया, उसके अलावा इसके अंदर काफी सारी advanced technology का use भी किया गया है, तो again isometric shape इसके अंदर आपको मिल जाती है, again one piece में यह badminton racket आपको मिलता है, अग जादे information के लिए link रीचर description में है, वहाँ से आप इसको 3,000 रुपीज के असपास का जाके purchase कर सकते हैं, विजून पर, guys जो number one badminton racket है, वो है yonex muscle power 55 badminton racket, guys देखिए काफी बढ़िया badminton racket है, यहाँ पर advanced level के लिए, और अगर मैं बात करूं यहाँ पर इसके grip की तो again G4 grip के स साथ में आपको मिल जाता है, अगर मैं बात करूं tension की तो अगरिवन 30 LPS की tension इसके अंदर आपको मिल जाती है, अगर मैं बात करूं look wise तो काफी कमाल का look है, आपर इसमें जो silver, whiteish और grayish सा look दिया हुआ है, काफी बहुत ही जादा beautiful सा लगता है देखने में, इसके साथ में premium quality आपको protection के लिए high quality padding वाला cover भी दिया हुआ है, अगर मैं बात करूं तो shape की तो again इसके अंदर भी आपको isometric shape मिल जाती है, और again one piece में ये badminton racket आपको मिल जाती है, overall मेरी तरफ से आपर ये काफी बढ़िया badminton racket है जिसको तक्रीवन आप 3000 रुपे के आप सपास amazon पे link के नी और आप comment करके बताएं कि आपको इन में से कौन सा racket सबसे ज़्यादा पसंद आया, और मैं मिलता हूँ से next वीडियो में, तब तक के लिए bye bye